तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. वीडियो को शुरू करेंगे गाइस हम लोग एक सैड न्यूज़ से, एक बैड न्यूज़ से। यह है Cameron Grimes को लेके। शायद आप लोग Cameron Grimes को जानते होंगे, नहीं जानते तो आपको बता दूं भाई कि एनएक्सटी टैलेंट है एंड इन्होंने पैंडमिक एरा के टाइम पे, कोविड के टाइम पे एनएक्सटी को अपने शोल्डर्स पे कैरी करा था। ये एक एब्सोल्युटली फैक्ट है। अब ऐसे में भाई Cameron Grimes अब ये चीज़ नहीं कर पाएंगे because उनको WWE से रिलीज़ कर दिया गया है। अभी भाई एक वेव आई है WWE के अंदर जहाँ पे सुपरस्टार्स रिलीज़ हो रहे हैं, जहाँ पे सुपरस्टार्स इंजर्ड हो रहे हैं, तो माहौल बहुत नेगेटिव सा हो गया रखा है। अब देखो भाई Cameron Grimes ने खुद अपने ट्विटर अकाउंट पे वीडियो पोस्ट करके इस चीज़ को कंफर्म करा, अनाउंस करा कि उनको WWE से रिलीज़ कर दिया गया। एंड इस वीडियो के अंदर भाई वो लेजिट रो रहे हैं। मैं आपको वीडियो दिखा सकता हूँ, ऑडियो नहीं प्ले कर सकता because मैं अभी खुद ही बोल रहा हूँ तो ऑडियो क्या प्ले करूँ। लेकिन हाँ भाई इन्होंने अपने वीडियो के अंदर यही कुछ कहा है कि उन्हें ये न्यूज़ काफ़ी शॉकिंग सी लगी, उन्हें कॉल आया एंड वो काफ़ी शॉक्ड है इस चीज़ से। बट हाँ इससे उनका करियर ख़त्म नहीं होता है। कहते हैं कि उनके अंदर और ज़्यादा एनर्जी आ चुकी है कि वो वापस से खुद को प्रूव करें, अपने आप को अब Cameron Grimes के तौर पर नहीं बल्कि अपने ओरिजिनल नेम ट्रेवर ली के साथ में वो रेफर करने वाले हैं। एंड वीडियो की स्टार्ट भी उसी नेम से इन्होंने करी। तो एक सैड न्यूज़ है ये। एंड अभी रिसेंट में बहुत सारे सुपरस्टार्स रिलीज कर दिए WWE ने। हालांकि पी डब्ल्यू इंसाइडर ने कहा था कि नहीं अब ऐसा नहीं होगा, WWE कंट्रोल कर रही है इस चीज़ पे एंड अभी कुछ टाइम तक रिलीजस नहीं होंगे। लेकिन बैक टू बैक डेली भाई एक नया नेम ऐड होते ही जा रहा है। पहले हमने देखा कि जायन क्वीन, उसके बाद ज़ाया अली, वीर, सांगा, जिंदर, ये लोग रिलीज हो गए। फिर हमने देखा कि वॉन वैगनर रिलीज हो गए एंड अभी Cameron Grimes को भी रिलीज कर दिया गया है। तो कई सारे नेम्स भाई कंपनी से फायर किए गए हैं रिसेंट के कुछ चौबीस, अड़तालीस, बहत्तर घंटों के अंदर। तो ये एक बैड न्यूज़ है, लेकिन अभी क्या कर सकते हैं भाई, टीकेओ के अंदर I think मुझे पर्सनली लगता है कि टीकेओ का जो इन्फ्लुएंस है ना भाई वो बहुत ज़्यादा इन चीज़ों में एंड वो बिल्कुल भी नहीं बर्दाश्त कर रहे हैं किसी भी चीज़ को। उन्हें लग रहा है कि जितने अंडर परफॉर्मिंग टैलेंट्स हैं उनको निकाल दो। Cameron Grimes काफ़ी टाइम से एनएक्सटी टेलीविजन पर नहीं देखने को मिल रहे थे क्योंकि उनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही थी। अब I don't know कि आखिर वो क्यों नहीं थे, लेकिन हाँ वो नहीं थे। तो भाई टीकेओ I think बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट है इस चीज़ में एंड अंडर परफॉर्मिंग टैलेंट्स को तुरंत ही फायर कर देने। तो अभी के हिसाब से भाई ये एक बैड न्यूज़ है। Cameron Grimes की वीडियो अगर आप जाके देखोगे तो आपको पता चलेगा कि वो कितने ज़्यादा हार्ट ब्रोकन है इस चीज़ से। लेकिन हाँ साथ में मोटिवेशन भी है कि वो वापस से अपने इस दिक्कत को, अपने प्रॉब्लम को टैकल करेंगे एंड वापस से भाई वो एक तरीके से अपने आप को इस्टेब्लिश करेंगे एंड खुद को साबित करेंगे, प्रूव करेंगे एंड then again वो करेंगे अपना return maybe someday in WWE. Next हम लोग बात करते हैं गाइस Liv Morgan के बारे में। तो भाई Liv Morgan की एक बहुत ही ज़्यादा interesting story line WWE plan कर रही है एंड इसकी छवि, इसकी एक प्रीव्यू हमने मंडे नाइट रॉ के अंदर देख भी ली, जहां पे डोमिनिक एंड Liv Morgan का कॉन्फ्रंटेशन हमें देखने को मिला। अब इसका मतलब क्या है भाई, वैसे तो ट्विटर पर अगर आप होगे तो शायद आपको पता चल गया होगा, लेकिन अगर आप नहीं हो तो मैं आपको बता दूं, माना जा रहा है कि WWE जो है ना डोमिनिक एंड Liv Morgan के बीच में एक रोमांटिक रिलेशनशिप वाली स्टोरी कंटिन्यू करने वाली है, चालू करने वाली है। अभी WWE काफ़ी टाइम से इस चीज़ को नहीं कर रही थी, वरना आपको मालूम है एक बीच में क्या एरा आया था भाई, कोई उसके साथ रिलेशनशिप में है तो कोई उसके साथ। लाना वाला तो आपको याद ही होगा भाई, लाना का लव ट्रायंगल था, क्या था भाई, बॉबी लैशली इन्वॉल्व थे उसमें, उसके बाद रूसेव इन्वॉल्व थे, बहुत सारी चीज़ें हो रही थी उस टाइम पे। तो वो एरा तो एक अलग ही एरा था, लेकिन अभी हाँ रिसेंट में ऐसा कुछ हुआ नहीं है। लेकिन अभी डब्ल्यू डब्ल्यू शायद ये चीज़ वापस से कर सकती है Liv Morgan एंड डोमिनिक के फेस ऑफ के साथ। इन्होंने ऐसा ही कुछ टीज करा है, ऐसी टॉक्स हैं। एंड क्योंकि रिया रिप्ली के साथ बहुत ही ज़्यादा पर्सनल हो चुकी है Liv Morgan की फ्यूड, Liv Morgan की राइवलरी, इसका मतलब कि रिया रिप्ली जब वापस आएंगी तो वो Liv Morgan से ही भिड़ेंगी एंड मोस्ट लाइकली उस टाइम तक Liv Morgan women's world champion होंगी। अब साथ में वो विमेंस वर्ल्ड चैंपियनशिप ही नहीं बल्कि डोमिनिक को भी लेके घूम रही होंगी, यानी कि उन्होंने बेसिकली रिया रिप्ली की दो दो अनमोल चीज़ें छीन ली होंगी उस टाइम पे, एक तो विमेंस वर्ल्ड चैंपियनशिप एंड दूसरे डोमिनिक मिस्टेरियो। एंड ये चीज़ भाई मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो सकती है because Liv Morgan के कैरेक्टर के अंदर नए नए लेयर्स ऐड हो रहे हैं। एंड पर्सनली मुझे लगता है कि Liv Morgan के करियर के लिए चीज़ काफ़ी नेसेसरी है। ये जो करंट कैरेक्टर है ना भाई बहुत ज़्यादा बेटर लग रहा है, because मैं पर्सनली Liv Morgan को पहले काफ़ी इग्नोर करता था कि अरे भाई इनको क्यों ये बार बार उठा के लेके आ जाते हैं, फैंस अप्रिसिएट करते रहते हैं झूठ का, तो इसलिए डब्ल्यू डब्ल्यू इनको अपॉर्चुनिटी देती है। लेकिन वो फेज़ एक अलग था, ये फेज़ एक बहुत अलग है। Liv Morgan का ये कैरेक्टर चिल्ला चिल्ला कर बोलता है कि मुझे पुश दो, एंड वो डिजर्व भी करती हैं इस कैरेक्टर के साथ टू बी ऑनेस्ट। तो अभी के हिसाब से भाई यही कुछ बातें हैं करेंटली, इसके बारे में आप क्या सोचते हो कमेंट करके बताना। माना जा रहा है कि Liv Morgan डोमिनिक एक रोमांटिक रिलेशनशिप वाली स्टोरी प्ले करने वाले हैं, बाकी वक्त बताएगा कि किस तरीके से डब्ल्यू डब्ल्यू इन चीज़ों को रोल आउट करती है। आगे बढ़ते हैं गाइस, हम लोग बात करते हैं रॉब वैन डैम के बारे में, यानी कि Rvd के बारे में। Rvd ने अपने डब्ल्यू डब्ल्यू रिटर्न के ऊपर फिर से कमेंट करा है, कुछ टाइम पहले भी कमेंट करा था, आपको मैंने बताया भी था कि Rvd ऑनेस्टली चाहते हैं कि डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर उनका कमबैक हो। ये बात इन्होंने रसलमीनिया के टाइम कही थी एंड अभी फिर से वो कमेंट करते हैं कि रिसेंट पॉडकास्ट में Rvd कहते हैं कि मैं दिल से चाहता हूँ कि मैं डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर वापस आऊँ, मैं अपनी वापसी करूँ, डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर आकर मैं कम्पीट करूँ, लेकिन मुझे ना एक हेजिटेशन है because मैं सामने से कॉल इनिशिएट नहीं करना चाहता, मैं वेट कर रहा हूँ उनके कॉल का कि वो मुझे कॉल करे किसी चीज़ के लिए बुलाए, लेकिन ये चीज़ मुझे थोड़ी ज़्यादा अनलाइकली लगती है। मैं खुद चाहता हूँ कि उन्हें कॉल करूँ, लेकिन एक हेजिटेशन है मेरे अंदर कि कहीं उन्होंने मेरे आइडिया को, मेरे पिच को रिफ्यूज़ कर दिया एंड अगर आ, मुझे आने से मना कर दिया तो मेरे लिए बहुत बेइज्जती वाली बात हो जाएगी। ऐसा कुछ Rvd ने कहा है अपने रिसेंट पॉडकास्ट में। तो ऐसा कुछ Rvd का कहना है। अब मुझे टू बी ऑनेस्ट नहीं लगता है भाई कि डब्ल्यू डब्ल्यू Rvd को बुलाना चाहेगी। हाँ, अगर Rvd इनिशिएट करते हैं कॉल, अगर वो चाहते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू को एक बेटर आइडिया देते हैं, तो मे बी कुछ चांसेस तो बनते हैं कि शायद भाई उनको जान के कि भाई ये लेजेंड है ये वो, एंड अगर उनका आइडिया सही में अच्छा होता है तो मे बी ट्रिपल एच डब्ल्यू डब्ल्यू वाले ला सकते हैं। लेकिन अब यहाँ पे इस नए एरा के अंदर अंतर ये है ना कि ट्रिपल एच ज़्यादा एजेड लोगों को लाना नहीं चाहते हैं अनटिल एंड अनलेस कि वो बहुत ही ज़्यादा एस्टैब्लिश्ड हो। लाइक जॉन सीना भी एजेड हैं लेकिन जॉन सीना एस्टैब्लिश्ड है भाई। अब जॉन सीना को आप कंपनी से साइडलाइन नहीं कर सकते। रॉक के साथ भी सेम चीज़ अप्लाई होती है, same goes with Brock Lesnar. लेकिन अभी कंपनी के अंदर गोल्डबर्ग को लाना, Rvd को लाना, हल्क हॉगन को लाना, ये शायद डब्ल्यू डब्ल्यू ना करना चाहे। तो अभी के हिसाब से Rvd चाहते हैं कि वो डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर आए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली डब्ल्यू डब्ल्यू की तरफ से कोई भी ग्रीन फ्लैग नहीं मिल रहा है। अभी के हिसाब से रोड उनके लिए ब्लॉक है। इसके बारे में आप क्या सोचते हो, कि आप चाहते हो कि Rvd वापस आए? कॉमेंट करके आप लोग चाहो तो बता सकते हो।
आगे बढ़ते हैं गाइस, हम लोग बात करते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में, जो कि ट्राइबल चीफ Roman Reigns को लेकर। तो देखो भाई, अभी तो रोमन हॉलीवुड गए हैं एक दो मूवी शूट करने के लिए, लेकिन आएंगे बहुत जल्दी, कमबैक होगा उनके लिए। स्टोरी भी दिख रही है सामने सामने कि क्या होने वाली है क्या नहीं होने वाली है। अब अभी के हिसाब से भाई Roman Reigns आएंगे तो कब तक रहेंगे WWE के अंदर, because eventually वो WWE लीव करेंगे परमानेंटली हॉलीवुड के लिए, जिस तरीके से रॉक ने कर रखा है। वो तो अभी रॉक आ रहे हैं, कम्पीट कर रहे हैं, आसान कर रहे हैं भाई हमारे ऊपर, वरना रोमन के साथ भाई उनका अगर मैच नहीं होता तो शायद वो नहीं आते कभी भी। खैर रोमन भी आगे इनके ही फुट स्टेप्स को फॉलो करने वाले हैं, लेकिन ये चीज़ कब हो सकती है ये अभी मैं आपको <laughs> डराने वाला हूँ कि कब रोमन कंपनी को रॉक की तरह छोड़ सकते हैं। लेकिन उससे पहले भाई अपने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो कर दो भाई, एक दो सेकंड का टाइम लगता है यार, फ्री है बिल्कुल। एंड यहाँ पे आपको WWE के अपडेट्स वगैरह न्यूज़ वगैरह सबसे पहले मिलती है, तो फॉलो वगैरह भी कर लेना मुझे इंस्टा ट्विटर पर, वहाँ पे भी पोस्ट करते रहता हूँ। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करना वो थोड़ा सा ज़्यादा नेसेसरी है मेरे लिए, तो आप मेरी मेहनत का फल मुझे दे दो अगर आप चाहते हो तो। बाकी आते हैं हम लोग टॉपिक पर वापस से। तो Betting lines यानी कि बेटिंग ऑड्स सजेस्ट करती है कि Roman Reigns कब कंपनी छोड़ के जा सकते हैं रॉक की तरह, यानी कि बहुत ज़्यादा पार्ट टाइमर कब बन सकते हैं। अब ये चीज़ भाई होगी मोस्ट लाइकली 2027 के बाद, 2027 तक तो इसके चांसेस नहीं है, because इस साल अगर रोमन नहीं भी आएंगे तो Roman Reigns 2025 में रहेंगे, 26 में भी रहेंगे, लेकिन 27 28 जाते जाते Roman Reigns फेड अवे होने लगेंगे WWE से। एंड अगर आप सोच रहे हो कि रोमन वापस से चैंपियन बने या फिर हज़ार दिन की रेन दे, तो अब वो चीज़ नहीं होने वाली है। अगर रोमन चैंपियन बनते भी हैं तो छोटी मोटी रेन होगी, मान के चलो बहुत मैक्सिमम जाएगी तो एक साल तक जाएगी, उससे लंबी नहीं जा सकती। एंड रोमन का कैरेक्टर भी अब चेंज होगा, Roman Reigns वापस अपने रूट्स पे आने वाले हैं, बेबी फेस बनने वाले हैं, तो ये सारी चीज़ें लीड करेगी उनके WWE को लीव करने की तरफ, एंड वो रॉक की तरह ही WWE से चले जाएंगे। लेकिन हाँ, इसका मतलब ये नहीं कि ज़िंदगी में अब कभी नहीं आएंगे रोमन। जिस तरीके से रॉक बीच बीच में आते रहते थे, बहुत कम आते थे वो अलग बात है, तो रोमन भी उसी तरीके से आएंगे। लेकिन ये चीज़ होगी कब? ये चीज़ होगी मोस्ट लाइकली 2027 के बाद, यानी कि 2026 तक तो रोमन WWE के साथ पैक्ड है, कोई नहीं रोक सकता रोमन को। लेकिन 2027 के बाद वो जो उल्टी गिनती है ना अच्छे से चालू हो जाएगी। उल्टी गिनती तो अभी भी चालू है, लेकिन अभी टाइम है भाई, 2027 में भी 2025 है, 26 है, उसके बाद 27 आएगा, तो then 27 28 के आसपास Roman Reigns आपको कंपनी प्रॉपर तरीके से रॉक की तरह लीव करते हुए दिखेंगे एंड then legend कहलाने लगेंगे रोमन। तो अभी के हिसाब से गाइस यही कुछ बेटिंग ऑड्स का कहना है, Betting lines का कहना है। I hope so आपको इस वीडियो से इन्फॉर्मेशन मिली हो। मेरे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को फॉलो कर सकते हैं मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट सॉफ्टवेयर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।